केंद्रीय टीम ने आज नागपुर जिले के कामठी, पारशिवनी, मौदा तहसील में बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का दौरा किया है। पंचनामा कर सरकार ने बाढ़ के बाद की अवधि में पूरा किया है। उनचालीस करोड़ अब तक का, हालांकि कई प्रमुख बुनियादी ढांचे काम अभी भी अधूरे हैं। इसके लिए अधिक मदद की आवश्यकता है। नागरिकों ने टीम के सामने ये मांग की है।
30 अगस्त, 31 और 1 सितंबर के बीच नागपुर डिवीजन में बाढ़ से अरबों रुपए का नुकसान हुआ है। इसके लिए राज्य सरकार ने अब तक रुपए जिसमें से उनतालीस करोड़ नागपुर जिले में किसानों को वितरित किए गए हैं। राज्य सरकार ने अब तक विभिन्न मुद्दों पर उनतालीस करोड़ रुपए खर्च किए हैं, जैसे कि जान माल की हानि, पशुधन की हानि, बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में पुनर्वास, अस्थायी आश्रय, कृषि वस्तुओं की हानि, बाढ़ के बाद आवश्यक वस्तुओं का वितरण, दुकानदारों को सहायता। शेष 10 करोड़ रुपए जल्द ही वितरित किए जा रहे हैं। केंद्रीय टीम ने राज्य सरकार के पंचनामा बाद में सहायता, बुनियादी ढांचे को नुकसान, मरम्मत और आगे की सहायता का निरीक्षण करने के लिए कामठी, पारशिवनी और मौदा तालुका का दौरा किया। टीम ने पहले 11 से 13 सितंबर तक क्षेत्र का दौरा किया था। आज की दूसरी निरीक्षण टीम ने केंद्रीय कृषि मंत्रालय के निदेशक आरपी सिंह, महेंद्र सहारे, अधीक्षण अभियंता, केंद्रीय लोक निर्माण विभाग तुषार व्यास, मुख्य अभियंता, केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय, उनके साथ जिला कलेक्टर रविंद्र ठाकरे, जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंजेकर और विभिन्न विभाग प्रमुख थे। कृषि बुनियादी ढांचे, सड़कों और पुलों की क्षति के लिए आज नागपुर जिले का निरीक्षण किया गया। केंद्रीय दस्ते को दो समूहों में विभाजित किया गया था। एक टीम ने सोनेगांव राजा, नीलाज, सिंगारदीप क्षेत्रों में कृषि क्षति का निरीक्षण किया। दूसरी टीम ने पेंच नदी पर सलाई, महुली और मौदा से मथानी पुलों का निरीक्षण किया। इसके अलावा टीमों ने किसानों से सड़क पर विभिन्न स्थानों पर रुकने के लिए बातचीत की। उन्होंने सोनगांव राजा के गांवों के घरों का भी दौरा किया, जो कनान नदी में गिर गया था। उन्होंने नदी के पास के खेतों का भी दौरा किया और इसका निरीक्षण किया। इस स्थान पर कुछ नागरिकों ने ढह गए मकानों के लिए मदद मांगी। केंद्रीय टीम के अधिकारियों ने तहसीलदार और स्थानीय तालथी से इस बारे में पूछताछ की। यह अतिक्रमणकारियों, अपंजीकृत बाढ़ पीड़ितों बाढ़ पीड़ितों को पंजीकृत करने के लिए निर्देशित किया गया था, जिनके पास अपना बैंक खाता नहीं है और नागरिक जिनका नाम सूची में नहीं है। कई लोगों ने अपनी मांगों को केंद्रीय दल के सामने प्रस्तुत किया, उनकी एंट्री ली गई है। इससे पहले पंचनामा करने के बाद सूचियों को ग्रामीण पंचायत को प्रस्तुत करने के लिए निर्देशित किया गया था। पंचनामा के अनुसार अगर मुआवजे के बारे में कोई शिकायत है तो इसकी जांच की जा रही है। जिला कलेक्टर ठाकरे ने कहा कि केंद्रीय समिति का निरीक्षण दौरा सहायता पंचनामा और अन्य क्षेत्रों के वितरण के लिए है, जहां मदद की जरूरत है।
जिले के सात तालुका में चार सौ अट्ठासी गांवों के पैंतालीस हजार सात सौ चौबीस किसान बाढ़ से प्रभावित हुए हैं। राज्य सरकार ने किसानों को कृषि नुकसान के लिए प्राथमिक चिकित्सा प्रदान की है, लेकिन बुनियादी ढांचे को हुए भारी नुकसान का आज भी निरीक्षण किया गया। इसके अलावा अधीक्षण अभियंता नारायण अमझरे, कार्यकारी अभियंता रुपेश टेम्बुरने, लोक निर्माण विभाग के कार्यकारी अभियंता मिलिंद बांधवकर, सहायक अभियंता सुनील दामहे, संभागीय कृषि संयुक्त निदेशक रवि भोसले, जिला अधीक्षक कृषि अधिकारी श्री अनुविभागीय अधिकारी श्याम मदनूरकर, परशिवनी तहसीलदार वरुण कुमार सहारे, मौदा तहसीलदार दिनेश निम्बालकर और कामठी तहसीलदार अरविंद हिंग ने सहायता वितरण के बारे में जानकारी ली। उन्होंने यह भी सवाल किया कि क्या वास्तविक क्षेत्रीय स्तर पर बाढ़ पीड़ितों को सहायता की कोई कमी होनी चाहिए। टीम निरीक्षण के बाद अपनी रिपोर्ट केंद्र को सौंपेगी। आज एक दल गढ़चिरौली जिले में निरीक्षण करने गया। इसके अलावा केंद्रीय टीम द्वारा कल चंद्रपुर जिले का भी निरीक्षण किया जाएगा।
ॲक्च्युली आज जे आहे केंद्रीय पथकाचा दौरा जो आहे हा सेकंड टाइम दौरा जो आहे तो बेसिकली जे काही मदतीचं वाटप झालेलं आहे आणि कशात त्याच्यातली जी प्रक्रिया कुठली वापरल्या गेलेली आहे, पंचनामे कसे केले गेलेले आहेत आणि आजची परिस्थिती काय आहे हे बघण्याकरता म्हणून आलेले आहेत. आता आपण सोनेगाव राजा बघितलेला आहे, नंतर सिंगारदीप आता या गावामध्ये आपण आहोत आणि इथून नंतर ते भंडारा जिल्ह्यात जाणार आहेत. तर अशा रीतीने त्यांनी दौरा केलेला आहे, संवाद साधला शेतकऱ्यांशी आणि गावकऱ्यांशी, त्यांच्या अडचणी पण समजून घेतल्यात, बऱ्याचशा माहिती त्यांनी टिपून घेतलेली आहे आणि इथून नंतर त्यांचं भारत सरकारला ते आपला परत अहवाल ते देणार आहे.